क्या आपके भी मन में यह डाउट है कि क्या आपका Exam Pattern चेंज होने वाला है? अभी हाल ही में एक नोटिस आया था जिसके ऊपर ऑलरेडी वीडियोस जो है मैं बना चुका हूं, लेकिन बच्चों के मन में एक बहुत ही बड़ा सवाल आ रहा है। बहुत सारी वीडियोस उन्होंने मेरे अलावा भी देखी हैं जहां से उनके मन में एक डाउट आया है कि क्या हमारा Exam Pattern चेंज होने वाला है। सुनकर मुझे बहुत ज़्यादा अजीब लगा कि यहाँ पर पैटर्न चेंज होने की बात कहाँ से आ गई, लेकिन बच्चे हैं बहुत ही ज़्यादा चंचल मन के होते हैं, कोई भी बात पे विश्वास कर लेते हैं। तो इसलिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाई है ताकि आपके सारे के सारे डाउट्स मैं क्लियर कर सकूं। तो नमस्कार गाइज, आज मैं निशांत कपूर एक बार फिर से आपके सामने आपके अपने PW UGC NET में आपका स्वागत करता हूं। और बात हो रही है बहुत बड़ा शौक, बच्चे बता रहे हैं कि हमें लगा जब हमने वीडियोस देखी कि Exam Pattern में कोई बदलाव है। मैंने इसलिए यहां पर क्वेश्चन मार्क लगाया है, आप ध्यान से देखें। मैंने ये नहीं कहा है कि Exam Pattern चेंज होगा, मैंने कहा है क्या Exam Pattern चेंज होगा। तो आइए इसके बारे में बात करते हैं, थोड़ा सा आपको पीछे लेकर चलते हैं, जो कि NTA का एक नोटिस था जहां पर उनके नोटिस में यह साफ तौर पर लिखा गया था कि अब आपका रिजल्ट जो है तीन कैटेगरीज में आएगा कि अगर आपने नेट अगर आपने नेट और जेआरएफ कर रखा है, जरा गौर कीजिएगा मेरी बात के ऊपर और वीडियो को एंड तक देखिएगा। उन सभी लोगों के लिए वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि या तो नेट का सोच रहे हैं या नेट प्लस जेआरएफ सोच रहे हैं या फिर पीएचडी एंट्रेंस के बारे में सोच रहे हैं। तो ध्यान से सुनिएगा इस वीडियो को। पहली कैटेगरी ये कहती है कि आपका नेट और जेआरएफ क्लियर है। अगर आपका नेट और जेआरएफ क्लियर है तो आपको पीएचडी के एंट्रेंस से एग्जेम्पशन मिलेगी, करेक्ट है। अगर आपका सिर्फ नेट क्लियर है तो भी आपको पीएचडी के एंट्रेंस से एग्जेम्पशन मिलेगी। और अगर आपके मार्क्स एक सर्टेन क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं जो भी NTA ने रखा है, अगर आपके मार्क्स उतने आ जाते हैं तो भी आपको पीएचडी के एंट्रेंस से एग्जेम्पशन मिलेगी। इसकी पूरी की पूरी वैलिडिटी जो है पीएचडी के एंट्रेंस की जो आपकी वैलिडिटी है, जो आपका मार्क्स आएगा वो एक साल की है। इससे ये कहीं पे नहीं लिखा है कि आपका नेट एक साल का हो गया है या आपका जेआरएफ एक साल का हो गया है। तो ध्यान से, आपके नेट की वैलिडिटी ताउम्र रहने वाली है, जेआरएफ की जितनी है तीन साल या दो साल उतनी ही रहने वाली है। इसके अलावा पीएचडी जो एंट्रेंस है उसकी वैलिडिटी रहने वाली है एक साल, करेक्ट बात है। अब अगली बात ये आती है कि क्या सर Exam Pattern चेंज होगा। मैं फिर से आपकी बात पे आता हूं। तो अगर मैं यहां पर बड़ा बड़ा लिखूं Exam Pattern, हम्म, अगर मैं यहां पर बड़ा बड़ा लिखूंगा Exam Pattern, और क्या ये चेंज होगा? मेरा जवाब होगा बिल्कुल भी नहीं। जब तक आपको कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाता NTA से, तब तक आप इस बात पे बिल्कुल भी विश्वास ना करें। आप कोई भी वीडियो देखकर अपने मन को विचलित ना करें, क्योंकि कोई भी ऐसी जानकारी हमें ऑफिशियली नहीं मिली है, करेक्ट है। इसके अलावा जी हाँ, कुछ ऐसी चीजें आई हैं जो वो नोटिस था वहाँ से कुछ चीजें ऐसी निकल कर आई हैं कि अब आपके पीएचडी के जो अब आपका पीएचडी एंट्रेंस एग्जेम्प्ट हो जाएगा, लेकिन पहले आपको पीएचडी का एंट्रेंस भी देना होता था, वहाँ पे भी आपके पास मौका होता था पीएचडी का एंट्रेंस, और आपका नेट और जेआरएफ का भी मौका होता था, लेकिन अब आपके पास एक ही मौका है, प्लस आपकी वैलिडिटी एक साल की है, प्लस आपका पीएचडी का जो एंट्रेंस है वो कंपैरेटिवली इजी आता था एज कंपेयर टू आपका net jrf का एग्जाम। तो वहाँ पर भी बच्चों के पास अच्छा खासा मौका होता था कि पीएचडी एंट्रेंस देकर पीएचडी अपनी स्टार्ट कर सकते हैं। तो हाँ, यहाँ पर कुछ चीजें हैं जो कि विचार करने वाली हैं, वो विचार किया जाएगा उसके ऊपर, और जो भी अगली इंफॉर्मेशन होगी वो आपको सबसे पहले मिलेगी। लेकिन अगर आप कहें कि पैटर्न चेंज है, जी हाँ, पैटर्न में कोई भी बदलाव नहीं है। आप कृपया करके किसी भी बात पे विश्वास ना करें। आपका एग्जाम, अगला सवाल कि क्या सर एग्जाम की डेट पोस्टपोन हो सकती है, तो मैं आपको बता दूँ कि आपका एग्जाम 10-11 जून जो डेट मुकर्रर है, जब तक नोटिफिकेशन ऑफिशियल नहीं आ जाता तब तक आप इसी डेट को अपनी जो है फाइनल डेट मानिए और अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। मेरी जो क्लासेस होती हैं पेपर वन की, वो आपके साथ होती हैं हर ट्यूसडे और थर्सडे दोपहर को दो बजे, और हर सैटरडे और संडे को दोपहर को बारह बजे आपके यहीं PW UGC NET channel के ऊपर। तो आप बिल्कुल भी ना घबराएँ, पैटर्न में कोई बदलाव नहीं है, जो चीजें थी वो मैंने आपको बता दी हैं। वीडियो को दोबारा एक बार ध्यान से सुन लीजिएगा, और जो भी अगली कोई नोटिफिकेशन होगी वो आपको सबसे पहले मेरे साथ यहां पर पता चलने वाली है। क्लासेस में मिस मत कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस आपके लिए आगे लाने वाला हूं। Thank you so very much, all the very best. ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much guys.